नमस्कार दोस्तों, current affair A to Z में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम Bihar specific current affair discuss करेंगे, जो कि जून 2022 से लेके जनवरी 2023 तक में बना है। ये पार्ट वन है, ये पार्ट वन है, ठीक है। एक और वीडियो आएगा हंड्रेड पॉइंट का, उसको भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए डिस्कशन में आते हैं। पहला है सुनंदनी प्रोग्राम। ये Bihar गवर्नमेंट द्वारा लॉन्च किया गया था, किस लिए? ट्रेनिंग टू आशा वर्कर के लिए। तो याद रखिएगा सुनंदनी प्रोग्राम किससे रिलेटेड है? आशा वर्कर के लिए। अगला है Bihar become first in mushroom production in 2021-2022। याद रखिएगा कौन सा ईयर है? 2021-22 में। अगर यही चीज़ 2020-21 में पूछता तो, तो Bihar जो है थर्ड है, ठीक है। Bihar कौन सा रैंक है? थर्ड। और कितना प्रोडक्शन हुआ है? अट्ठाईस हज़ार टन, ये भी याद रखिएगा। अगला है Bihar के किस शहर को फिल्म सिटी बनाया जा रहा है? तो वो है राजगीर नालंदा में। अब राजगीर की बात करें तो यहाँ पे और क्या है? पंत वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, ग्लास वॉक है, नेचर सफारी है। तो ये सारा चीज़ इंपॉर्टेंट है राजगीर को लेकर। अगला है Bihar का पहला टेक्सटाइल कहाँ बन रहा? तो वो वेस्ट चंपारण में बन रहा। और वेस्ट चंपारण से एक चीज़ और रिलेटेड है, वो है चनपटिया मॉडल, जिसको क्या, जिसका भी देश में बहुत ही नाम हो रहा, ठीक है। अगला है अदानी कार्गो टर्मिनल कहाँ पे बनेगा? वो बनेगा पूसा समस्तीपुर में, ध्यान रखिएगा। अगला है कटिहार जो है पहला स्थान है किसमें? मक्का प्रोडक्शन में। और Bihar का रैंक कितना है? Bihar का तीसरा है, ठीक है। अगर जूट की बात करें तो कौन है फर्स्ट? तो वो है पूर्णिया, ठीक है। और राइस की बात करें तो वो है रोहतास। पल्सेस की बात करें तो पटना। तो ये सब इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इन सबको भी याद रखिएगा। अगला है cocoon bank inaugurated in Banka. Banka में ककून बैंक याद रखिएगा। बांका में एक चीज़ और है, ओढ़नी डैम, जिसको कि गणतंत्र दिवस के परेड में भी निकाला गया है एक झांकी। तो ध्यान रखिएगा ओढ़नी डैम कहाँ है, ये टूरिस्ट प्लेस भी है, तो ठीक है, तो ये भी ध्यान रखिएगा। ओढ़नी डैम कहाँ पे है? बांका में। माँ गंगा का स्टैचू कहाँ बन रहा है? तो वो पटना में बन रहा, याद रखिएगा। और माँ सीता का तो वो सीतामढ़ी में बन रहा। अगला है first textile Maitri park in West Champaran, जो अभी आपको बताया मैत्री, पीएम मैत्री के तहत।
Bihar में ऑर्गेनिक कॉरिडोर कितने जिलों में बनेगा? तो वो तेरह जिलों में बनेगा, याद रखिएगा कितना जिला, तेरह। Bihar का पहला डिजिटल कलेक्ट्रेट कौन है? तो वो है सहरसा जिला, ये भी याद रखिएगा। अगला है कन्यापुत्री टॉय जो है किस स्टेट से रिलेटेड, सॉरी किस डिस्ट्रिक्ट से रिलेटेड है? तो वो वेस्ट और ईस्ट चंपारण से रिलेटेड है। गवर्नमेंट ऑफ Bihar इसको बहुत प्रमोट कर रहा है। अगला है Ganga passes through twelve district of Bihar, ठीक है, गंगा बारह डिस्ट्रिक्ट से पास करता है Bihar में। और Bihar में गंगा का लेंथ कितना है? चार सौ पैंतालीस किलोमीटर, ये भी याद रखिएगा। और सबसे ज़्यादा किस डिस्ट्रिक्ट में गंगा बहता है? तो वो है निन्यानवे किलोमीटर, कहाँ पे? पटना में, ये भी याद रखिएगा। अगला है Bihar का पहला रिंगिंग स्टेशन कहाँ बन रहा? तो वो भागलपुर में बन रहा। और ईस्ट इंडिया का अगर बात करें पहला रिंगिंग स्टेशन कहाँ पे बन रहा? तो वो भी Bihar में ही बन रहा। अगला है नेचर क्योर्स यू अभियान किसके द्वारा चलाया जा रहा है? तो वो Bihar गवर्नमेंट के द्वारा चलाया जा रहा। अगला है कंट्रीज फर्स्ट न्यूट्रिशनल विलेज कहाँ है? तो वो है कुकड़ी बीघा पटना में। Bihar का सेकेंड फूड पार्क कहाँ बन रहा है? तो वो मोतीपुर मुजफ्फरपुर में बन रहा। और पहला कहाँ है? मेहसी खगड़िया में। अगला है 2022 में कितने लोगों को पद्म अवार्ड मिला है? तो वो दो लोगों को मिला है। और कौन सा अवार्ड मिला है? पद्मश्री मिला है। और किनको मिला है? पहला है आचार्य चंदना को, और दूसरे हैं सैबल गुप्ता, इनको मरणोपरांत मिला है सैबल गुप्ता को, ठीक है। तो ये भी ध्यान रखिएगा, इनको एजुकेशन के फील्ड के मिला है, इनको क्या बोलते हैं भलाई समाज सेवा के कार्य में मिला है। अगला है a new variant of makhana का नाम क्या रखा गया है? तो वह है स्वर्ण वैदेही, याद रखिएगा। और national centre for makhana development कहाँ है? तो वो है दरभंगा में, ये भी याद रखिएगा। और दरभंगा को पीएम अवार्ड मिला है फॉर मखाना प्रोडक्शन के लिए, मखाना को प्रमोट करने के लिए। अगला है Bihar पुलिस के द्वारा कौन सा ऐप बनाया गया है? तो वो चक्र ऐप बनाया गया है, जिसमें कि कंप्लीट हिस्ट्री ऑफ क्रिमिनल मिल जाएगा। अगला है आ गया जूट प्रोडक्शन में पूर्णिया पहला स्थान है। और स्टेट वाइज देखें तो वेस्ट बंगाल है और सेकंड में कौन है? Bihar. चलिए अगला, biggest industrial park of Bihar कहाँ पे बन रहा है? तो वो गया में बन रहा। चलिए Bihar का दूसरा रोपवे कहाँ पे है? तो वो है मांडर हिल, जो कि बांका में। अब बांका में अभी मैंने बताया कि ओढ़नी डैम है, लेकिन पहला रोपवे कहाँ है? तो वो है राजगीर में।
ठीक है, याद रखिएगा। टोटल छः रोपवे का बनाने का बात चल रहा है Bihar में। अगला है रोड रिसर्च सेंटर कहाँ बन रहा है? तो मोकामा पटना में बन रहा है। किसकी मदद से? एशियन डेवलपमेंट बैंक की मदद से। 50 करोड़ रुपए प्रोवाइड किया जा रहा है एशियन डेवलपमेंट बैंक। अगला है Bihar के नए अटॉर्नी जनरल कौन है? तो वो है पी के शाही। नाम याद रखिएगा, पी के शाही। और अटॉर्नी जनरल किस आर्टिकल के तहत होता है? मतलब ये Bihar स्टेट के अटॉर्नी जनरल, तो वो आर्टिकल 165। वही चीज़ अगर सेंटर की बात करें तो वो किस आर्टिकल के तहत होता है? आर्टिकल 76। अभी कौन है हमारे करंट? तो आर वेंकट रमानी, क्योंकि वो नवंबर में अपॉइंट हुए हैं तो इम्पोर्टेंट रखिएगा बी bpsc के लिए आ सकता है। अगला है देश का दूसरा भौतिक प्रतिमान केंद्र कहाँ बन रहा है? तो वो बीरपुर सुपौल में बन रहा। इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं? फिजिकल मॉडलिंग सेंटर, तो वो सुपौल में, याद रखिएगा कहाँ बन रहा है? सुपौल। और पहला कहाँ है? पुणे में है। ये दूसरा बन रहा है देश का, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। इसके तहत क्या होगा? इसके तहत नदियों के हाइड्रोलिक तथ्यों व Bihar का पहला मतलब तथ्यों मसलन जल बहाव का यहाँ अध्ययन होगा, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। अगला, Bihar के मुंगेर में देश का दूसरा और Bihar का पहला वानिकी कॉलेज बनकर तैयार है, समझ गए। सेकेंड फॉरेस्ट कॉलेज कहाँ बन रहा है? तो वो मुंगेर में। और Munger history point of view से क्यों इंपॉर्टेंट है? तारापुर मैसेकर याद होगा, 1932, 15 फरवरी 1932, याद है ना, तारापुर मैसेकर। अगला है Bihar का पहला डिजिटल लाइब्रेरी कहाँ बना है? तो वो है रोहतास में। नेक्स्ट है वाराणसी कोलकाता एक्सप्रेसवे Bihar के कितने जिलों से पास होगा? तो चार। कौन कौन से? कैमूर, फिर है रोहतास, फिर है औरंगाबाद, फिर है गया। याद रखें ये ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे बन रहा है। फर्स्ट हिल टॉप बुद्धिस्ट मोनेस्ट्री कहाँ मिला है? तो वो लखीसराय में मिला है, याद रखिएगा। बुद्धिस्ट हिल टॉप मोनेस्ट्री है पहला हिल टॉप मोनेस्ट्री। अगला है Bihar का पहला बायोडाइवर्सिटी पार्क कहाँ बन रहा है? तो वो कुशियारगढ़ अररिया में बन रहा है, ठीक है। अगला है सियासत में सदस्यता सदस्यता किताब के लेखक कौन है? तो वो है विजय कुमार चौधरी, ठीक है। ये क्या बोलते हैं, एक्स स्पीकर रह चुके हैं Bihar लेजिस्लेटिव असेंबली के। अभी कौन है स्पीकर? अवध कुमार, अवध कुमार चौधरी, याद रखिएगा।
अगला है, जनता के सेवक किताब किसने लिखा है? तो वो शफाक बानो ने लिखा है। सियासत में सदस्यता किसने लिखा है? तो विजय कुमार चौधरी ने लिखा है। और ये जो जनता के सेवक हैं वो नीतीश कुमार के जीवन पे हैं, ध्यान रखिएगा। अगला है, Bihar का सबसे बड़ा अस्पताल कहाँ बन रहा है? तो वो पटना में बन रहा। Bihar का नहीं, ये भारत का सबसे बड़ा अस्पताल है। कितना सीट है उसमें? Five four six two bed है वहाँ पे। अगला है, रामायण सर्किट में Bihar के, के कितने जिले शामिल होंगे? तो तीन जिला शामिल होगा। कौन कौन? बक्सर, सीतामढ़ी एंड दरभंगा। याद रखिएगा, बक्सर, सीतामढ़ी एंड दरभंगा। अगला है, जगतपुर झील कहाँ है? तो वो भागलपुर में है। वही चीज़ अनुपम लेक कहाँ पे है? तो ये कैमूर में है, याद रखिएगा। भारत का पहला इथेनॉल प्लांट कहाँ कहाँ पे इनॉग्रेट हुआ है? तो वो पूर्णिया में। किसके द्वारा इनॉग्रेट किया गया है? नीतीश कुमार के द्वारा। और Bihar ने इथेनॉल पॉलिसी लाया है, ठीक है। और अगर इथेनॉल प्रोडक्शन की बात करें तो टॉप कौन सा स्टेट है? तो वो यूपी है इथेनॉल प्रोडक्शन में। अगला है, कितना का टारगेट रखा है भारत सरकार ने? बीस परसेंट मिलाने का। अगला है, पोटैश का माइनिंग माइनिंग कहाँ होगा? तो वो औरंगाबाद एंड गया में होगा, याद रखिएगा। और वही क्रोमियम और निकल का माइनिंग कहाँ होगा? तो वो रोहतास में होगा, ये भी याद रखिएगा। गया में यूरेनियम भी मिलता है, ये भी याद रखिएगा। भारत का पहला चावल साइलो गोदाम कहाँ बन रहा है? तो दो जगह बन रहा है, एक बक्सर में बन रहा है जिसका 12,500 टन का कैपेसिटी है, और दूसरा कैमूर में बन रहा है जिसका 37,500 का कैपेसिटी है। तो याद रखिएगा दोनों अगल बगल वाले ज़िले हैं, कैमूर और बक्सर। अगला है, दरभंगा जिला के वन डिस्ट्रिक्ट दरभंगा जिला को वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के तहत मखाना उत्पादन में प्रधानमंत्री पुरस्कार मिला है। याद रखिएगा किसको मिला है? दरभंगा जिला को। किसके लिए? मखाना प्रोडक्शन के लिए, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। Bihar का दूसरा तारामंडल कहाँ बना है? तो वो दरभंगा में है। और पहला वाला कहाँ है? तो वो पटना में है। अगला है, धार्मिक कॉरिडोर कहाँ किन दो डिस्ट्रिक्ट के बीच में बन रहा है? तो मधुबनी और सहरसा के बीच में बन रहा। अगला है, Bihar का पहला बटरफ्लाई पार्क कहाँ बना है? तो वो तुतला भवानी रोहतास में, ठीक है। ये हर्बल पार्क भी बन रहा है यहाँ पे तुतला भवानी में। अगला है, Bihar का पहला नगर वन, नगर वन मतलब कहने सिटी के अंदर एक छोटा सा फॉरेस्ट, तो वो गया में बन रहा, ठीक है। तो इसी तरह का मतलब Bihar सरकार का उद्देश्य है कि हर डिस्ट्रिक्ट में ऐसा नगर वन बनाया जाए। Bihar का सबसे बड़ा कार्गो टर्मिनल कहाँ बन रहा है? तो वो सारण में बन रहा, कालू घाट। और अदानी के द्वारा कहाँ पे टर्मिनल बनाया जा रहा है? तो पूसा समस्तीपुर में, याद रखिएगा।
आद्या कुमारी कौन है? UNICEF Bihar head for one day, ठीक है, कौन रही है? तो आद्या कुमारी। अगला है 22 मार्च 2022 को Bihar का 110वां स्थापना दिवस मनाया गया, ठीक है, 22 मार्च 2022 को। कब बना था Bihar? ट्वेंटी सेकेंड मार्च 1912 में, याद रखिएगा। अगला है अनीता गुप्ता को इंटरनेशनल वुमेन्स डे 2022 में के मौके पर नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो ये भी याद रखिएगा किसको नारी शक्ति पुरस्कार मिला है, तो वो है अनीता गुप्ता। अगला है the dream of revolution a biography of JP Narayan किताब के लेखक कौन है? तो वह है बिमल एंड सुजाता प्रसाद। कौन? बिमल एंड सुजाता प्रसाद। अगला है Purnia is the first district of Bihar where all panchayat have library. मतलब कि जितने भी पंचायत होंगे पूर्णिया डिस्ट्रिक्ट में, हर पंचायत में वहाँ पे लाइब्रेरी है, तो याद रखिएगा पूर्णिया। नेक्स्ट है ग्रामीण सड़कों के मरम्मत की निगरानी के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया गया है? तो वो है अनुरक्षण ऐप, ठीक है। इसमें क्या होगा कि जो भी ठेकेदार हैं उन सबके इन्फॉर्मेशन होगा, इसी से पेमेंट होगा, इसी से सारा चीज़ इन्फॉर्मेशन मिलेगा। Bihar government has launch Ashwin portal for ASHA worker के लिए, ठीक है, आशा वर्कर के लिए अश्विन पोर्टल। एक और कौन सा प्रोग्राम लॉन्च किया गया था? सुनंदनी प्रोग्राम फॉर ट्रेनिंग, ठीक है। Following my paint brush, paint brush के लेखक कौन है? तो वो है दुलारी देवी, ठीक है। अगला है ये मिथिला, मिथिला वो मैथिली पेंटिंग की, मैथिली पेंटिंग के बारे में कि हाउ, मतलब उनकी ज़िंदगी के बारे में है, कैसे वो पेंट वेंट की, समझ गए। अगला है Bihar का दूसरा चिड़ियाघर कहाँ बन रहा है? तो वो अररिया में बन रहा है। पहला कहाँ है? पटना में, संजय गांधी चिड़ियाघर। अगला है कन्या उत्थान योजना के तहत ग्रेजुएट की हुई लड़की को पचास हज़ार मिलेगा, ठीक है। तो कितना मिलेगा? पचास हज़ार। अगर वही ट्वेल्थ पास बोल दे तो उनको मिलेगा पच्चीस हज़ार। लेकिन इसमें जो होना चाहिए वो अनमैरिड होना चाहिए। अगर मैरिड हुई लड़की ट्वेल्थ में तो उसको नहीं मिलेगा। ट्वेल्थ वाला में, ग्रेजुएट में तो मैरिड हो अनमैरिड हो सबको मिलेगा। Bihar का पहला टर्टल रिहेबिलिटेशन सेंटर कहाँ बना है? तो वो भागलपुर में बना है, ध्यान रखिएगा। अगला है रबर डैम कहाँ बन रहा है? तो वो कहाँ बन के तैयार हुआ है? तो वो गया का फाल्गु रिवर नदी में बना है, ठीक है। तो ये, ये भारत, ये डैम भारत का सबसे बड़ा रबर डैम है, ये भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगला है Bihar में 50 साल से पुराने पेड़ों के संरक्षण का अभियान चलाया जा रहा है। कितने कितने साल पुराने? तो 50 साल पुराने, ये इसका बात का ध्यान रखिएगा। Bihar इन्वेस्टर समिट कहाँ पे हुआ था? तो वो न्यू दिल्ली में हुआ था। पूछ सकता है लोकेशन कि कहाँ पे हुआ था, तो न्यू दिल्ली में। जमुई जिले के गिद्धेश्वर पर्वत में शैल चित्र के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं, ये याद रखिएगा। कहाँ पे प्राप्त हुए हैं? गिद्धेश्वर पर्वत में। अगला है, Bihar के छपरा की सबिता महतो दुनिया की सबसे ऊंची सड़क जो कि उमलिंगा पास है। कौन सा है सबसे ऊंची सड़क? उमलिंगा। पहले कौन सा था? खारदुंगला। अब कौन हो गया? उमलिंगा। ठीक है, पहुंचने वाली पहली महिला बनी है कौन? सबिता महतो। और कहाँ की है? छपरा की है। और सबसे ऊंची सड़क कौन? उमलिंगा, याद रखिएगा। अगला है, Bihar को दूसरा स्थान प्राप्त हुआ है राष्ट्रीय एमएसएमई अवार्ड में 2022 का, तो ये ध्यान रखिएगा। कौन सा अवार्ड मिला एमएसएमई में? तो वो सेकेंड। पहला किसको मिला है? तो वो है Orissa. Speaker of Bihar legislative assembly अभी बताया था अवध बिहारी चौधरी। और सियासत में सदस्यता किसने लिखा है? विजय चौधरी ने। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। अगला है, जल जीवन हरियाली के तीन साल के लिए बढ़ाया गया है। तो इसको स्टार्ट कब किया गया था? 2019 से 2022 तक के लिए किया गया था तीन साल। अब इसको 22 से 25 कर दिया गया है। कितने रुपए का मिला है इसको फंड? पच्चीस हज़ार पाँच सौ अड़सठ करोड़ रुपए। ठीक है, तो याद रखिएगा। अगला है, कॉमनवेल्थ खे गेम में Bihar के चंदन सिंह ने लॉन बॉल में सिल्वर पदक जीता था। याद रखिएगा, सिल्वर पदक। और कौन थे? चंदन सिंह। कॉमनवेल्थ गेम 2022 कहाँ पे हुआ था? बिर्मिंघम। वो कहाँ पे है? यूके, यूनाइटेड किंगडम, याद रखिएगा। ठीक है, 22 मार्च 2022 को आयोजित Bihar दिवस का थीम क्या था? वो था जल जीवन हरियाली। देखिए अभी ये बताया था जल जीवन हरियाली को तीन साल के लिए बढ़ाया गया है। अगला है, गुआरी डी टीला भागलपुर को हिस्टोरिकल प्लेस में विकसित किया जाएगा। कहाँ पे? याद रखिएगा, गुआरी डी पूछ सकता है लोकेशन वाइज कि गुआरी डी टीला कहाँ पे है? भागलपुर में। वही चीज़ अभी आपको बताया था कि एक कहाँ गया, रुके दिखा रहा हूँ। हाँ, जमुई के गिद्धेश्वर पर्वत पूछ देगा कहाँ पे है, तो जमुई में है। गुआरी डी टीला पूछ देगा तो वो कहाँ पे है? भागलपुर में है। अगला है, Bihar सरकार ने राज्य में बाल श्रम के उन्मूलन के लिए बाल मित्र कार्ड योजना आरंभ किया है। याद रखिएगा, चाइल्ड लेबर को मिटाने के लिए बाल मित्र कार्ड। अगला है, Bihar का तीसरा बायोडाइवर्सिटी पार्क कहाँ बन रहा है? तो वो सुपौल में बन रहा। ठीक है, पहला कहाँ बन रहा? पहला कहाँ है? तो वो अररिया, और दूसरा कहाँ है? गया। अगला है, परिवार नियोजन दिवस Bihar में कब मनाया जाता है? तो हर महीने की इक्कीस तारीख को। ठीक है, इक्कीस तारीख हर महीने को।
अगला है, Bihar सरकार 2024 तक कृषि क्षेत्र को डीजल मुक्त करने का लक्ष्य रखा है, ये भी याद रखिए। कब तक? 2024 तक। और 31 मार्च 2025 तक स्मार्ट प्रीपेड मीटर भी लगाने का लक्ष्य रखा है। अगला है, Bihar के संजय प्रधान को वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की ओर से दावोस में सम्मानित किया जाएगा, ये भी याद रखिएगा। कहाँ पे? दावोस, जो कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम हर बार वहीं होता है, ये जनवरी के लास्ट वीक में होता है, अभी हो रहा है, ठीक है। तो ये 2022 का है, 2022 में इनको सम्मानित किया है गया है। तो कौन है? संजय प्रधान जी को। अगला है, Bihar राज्य से राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2022, ठीक है, 2022 पुरस्कार से सम्मानित होने वाले बालक कौन थे? तो वो थे धीरज, यहाँ धीरज होगा, ठीक है, धीरज कुमार और पाल साक्षी। पाल साक्षी को क्यों मिला था? सोशल सर्विस के लिए, और धीरज कुमार को वीरता के लिए। अगला है, Bihar के पुनौरा धाम को स्वदेश दर्शन एंड प्रसाद स्कीम में शामिल किया गया है, ये भी ध्यान रखिएगा। अगला है, the foundation of Baba Brahmaneshwar Nath temple was, इसको कहाँ पे है? बाबा ब्रह्मनेश्वर नाथ टेम्पल, तो ये बक्सर में है। नीतीश कुमार जी ने इसका इनोग-, मतलब इसका डेवलपमेंट का आधारशिला रखा है। अगला है, Bihar सरकार ने टूरिस्ट पुलिस स्टेशन कहाँ बनाने का निर्णय लिया? तो वो बोध गया एंड राजगीर में। और Bihar जो है देश का पहला राज्य होने वाला है जो कि दो ग्रीन एनर्जी एफिशिएंट टाउन भी बना रहा है, राजगीर और बोध गया, ये भी ध्यान रखिएगा। पहला तो टूरिस्ट पुलि-, पुलिस और दो ग्रीन एनर्जी एफिशिएंट टाउन भी। अगला है, Bihar के पश्चिमी चंपारण में राज्य का पहला वाटर स्पोर्ट टूरिस्ट कॉम्प्लेक्स बन रहा। कहाँ पे? पश्चिमी चंपारण। और पश्चिमी चंपारण में वाल्मीकि नेशनल पार्क है, उदयपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, इसलिए, ठीक है, तो ये सब इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगला है, वर्ष 2022 तक कालाजार मुक्त प्रदेश बनेगा Bihar. पार हो गया लेकिन पता नहीं बना है कि नहीं, इस पर अभी कोई न्यूज़ आया नहीं है, ठीक है। अगला है, नेशनल टीचर अवार्ड 2022 से सम्मानित होने वाले टीचर कौन है? तो वो है पहला सौरभ कुमार और दूसरी है निशी कुमारी। अगला है, स्मार्ट सिटी में Bihar के कितने रा-, ए, सिटी को लिया गया है? तो वो है 4 सिटी। कौन कौन से? भागलपुर, Bihar शरीफ, पटना एंड मुजफ्फरपुर। अगला है, Nitish Kumar inaugurated country's first ethanol plant in Purnia, ठीक है, तो ये भी ध्यान रखिएगा कहाँ पे? पूर्णिया में। और Bihar ethanol production and promotion policy 2021 भी लाया गया है ताकि इथेनॉल के फील्ड में आगे बढ़ा जाए, क्योंकि देखिए Bihar जो है थर्ड लार्जेस्ट प्रोडक्-, प्रोड्यूसर है मेज का, तो ये ध्यान रखिएगा। अगला है, बाल सहायता योजना जो कि Bihar सरकार ने लॉन्च किया है, उसमें 1500 प्रोवाइड किया जाएगा चिल्ड्रन बच्चों को जिनके पिता, जिनके या माता पिता का मौत कोरोना की वजह से हो गया है, 18 साल की उम्र तक प्रोवाइड किया जाएगा। चलिए अगला है, Bihar का पहला बायोडाइवर्सिटी पार्क कुसियार गांव अररिया, ठीक है, अभी बताया आपको। अगला है, Bihar का पहला नदी आधारित बायोडाइवर्सिटी पार्क कहाँ बन रहा है? तो वो गंडक बायोडाइवर्सिटी पार्क कहाँ पे? मोतिहारी और ईस्ट चंपारण के बॉर्डर पे। अगला है, महावीर बायोडाइवर्सिटी पार्क कहाँ पे है? तो वो है जमुई में, याद रखिएगा लोकेशन वाइज। दूसरा चिड़ियाघर किस जिले में बन रहा है? तो अररिया में बन रहा। अब पहला कहाँ पे है? पटना में। अगला है, परमन डॉल्फिन सेंचुरी कहाँ पे है? तो वो अररिया में है। और हरिया बारह डियर पार्क कहाँ है? वो भी अररिया में है। ये दोनों याद रखिएगा, ठीक है। ओढ़नी डैम कहाँ है? तो वो बांका में है, क्योंकि 26 गणतंत्र दिवस के दिन 26 तारीख को तो ये झांकी निकाला गया था ओढ़नी डैम के बारे में, इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। उन्नीसवां म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन कौन है? तो वो है सहरसा। अगला है, Bihar का दूसरा डॉपलर रडार कहाँ लग रहा है? तो वो पूर्णिया में लग रहा। और पहला कहाँ पे लगा है? तो पटना में। Bihar के कितने जिले धूम्रपान मुक्त हुए हैं? तो वो 23 जिले। Bihar में अमृत सरोवर के नाम पर 75 तालाब बनेंगे हर जिला में, ठीक है, अमृत सरोवर के नाम पे, तो ध्यान रखिएगा कितने तालाब बनेंगे हर जिले में, 75। अगला है फूड सेफ्टी, हम्म हाँ तो कि sorry, Bihar rank second in terms of labour registration in e Shram portal, ये भी ध्यान रखिएगा। ई श्रम पोर्टल में क्या होगा कि आप अगर रजिस्टर कीजिएगा तो आपको एक बारह, जैसे आधार में आपको 12 डिजिट का एक यूनिक आईडी मिलता है, उसके तहत आपको 2 लाख का आपको बीमा भी हो जाता है अगर आपका डेथ हो गया, ठीक है, तो आपको 2 लाख का बीमा मिलेगा और 1 लाख आपको बीमार उमार अगर आपका एक्सीडेंट हो गया तो उस केस में मिलेगा। और इसमें 38 करोड़ जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में मजदूर काम करते हैं, लेबर काम करते हैं, उनको रजिस्टर इसमें करवाना ताकि वो बेनिफिट ले सकें। अगला है, सब्जी उत्पादन में Bihar का कौन सा रैंक है? तो ये तीसरा है, ठीक है, थर्ड रैंक है। पहला यूपी है, सेकेंड वेस्ट बंगाल है और तीसरा अपना Bihar है।
Rehabilitation centre for fresh water turtle कहाँ है? तो वो है भागलपुर में, ये रिपीट हो गया। फॉलोइंग माई पेंट ब्रश, ये भी रिपीट हुआ है दुलारी देवी जी के द्वारा। अगला है first district to have library in all panchayat, ये पूर्णिया, ठीक है। नारी शक्ति पुरस्कार 2022 Bihar से किसको मिला है? तो वो है अनीता गुप्ता। और चलिए नेक्स्ट है, दरभंगा जिला को एक जिला एक उत्पाद के तहत मखाना उत्पादन हेतु प्रधानमंत्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया, तो ये भी याद रखिएगा। अगला है नटखट साइंस लैब कहाँ पे है? तो वो भागलपुर में है। तो इस वीडियो में हम 100 इंपॉर्टेंट वन लाइनर डिस्कस किए हैं BPSC 68 BPSC को लेके, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में भी 100 होंगे। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही, लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए, धन्यवाद।